यह question unitary method बाट लिएक हो रा देहरे पल्टा इस तो question अगर रिपीट भाग होंचा तपह यह question question no.18 BLE मा question no.18 मा पौन होंचा So, यह question no.10 मा की रहेगासा यह बंदा अगाड़ी 9 order question मा ले अपलोड गरेगासा यह question no.10 मा 40 levers take 30 days to complete the work 40 जना लेवर लेचे 30 दिन मा काम गर्षा How many levers must be added? कती जना लेवर add होधा in order to complete the same work in 24 days 24 दिन मा काम सकी ना लाई कती जना लेवर हो add होनू पर्यो पहले चे कती दिन मा काम गर्ना सक्थे हो? 30 दिन मा, 30 दिन मा 40 जना लेवर चाहिन सावणने 24 दिन मा कती जना लेवर चाहिन साव त्यों हमिले निकालनू पर्ने Let's take a start solution आप यानिरी लेवर लेखुं number of lever, lever जे रखदा पनी बहाया और को time या लेखदा पनी बहाया days लेखदा पनी होधा जे लेखदा पनी होधा आप या 40 जना लेवर ले 40 लेवर, can do a piece of work in 30 days 40 जना लेवर चे 30 दिन मा काम गर सा वने how many lever must be added वाने को सा कथी जना add उनू परो 40 तो अल्रेडी चाहती सा कथी जना add उनू परो वने को x लेट गरने suppose x जना लेवर चे add उनू परो त्यानिरी let the number of added number of added लेवर levers be x x जना लेवर add उनू था करी तही काम कथी दिन मा सक्षा 24 दिन मा सक्षा ओके now अब यो direct हो की indirect variation हो तो final गरने हो अब धेरे लेवर हो था करी थोरे दिन लाग सा काम गरना रद थोरे लेवर हो था करी धेरे डेज लाग सा काम गरना धेरे लेवर हो था डेज के लाग सा थोरे दिन लाग सा काम गरना लाए बनी को यो indirect variation हो यो उता धेरे हो था करी और को थोरे लाग सा बनी पासी बाई द रूल आफ इंडाइरेक्ट इंडाइरेक्ट वेरियेशन यो indirect variation indirect variation हो था करी 40 by 40 plus x x is equal to indirect interchange गरने ताल लाक माति माथी को तालो गरने 24 by 30 लेख्नेयो अब ख्रॉस्मॉर्णी बाने यो रही मुत्प्ला गरने यो रही मुत्प्ला गरने 40 x 30 is equal to यो रही मुत्प्लाइब गरने 24 40 plus x गरनेयो ठीक सा अब यो मन्टिप्लाय मास होने डिवाइद हों सा 40 x 30 divided by 24 is equal to 40 plus x लेकने हो, अब यो अब यो अब काल्कुलेट गारने हो 6 4 जा, 6 4 जा 24, 6 5 जा 30 हों सा यो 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 4 जा 4, 10, 4 10 जा 45 x 10 का दियो हों सा 50 is equal to 40 plus x बायो अब यो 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 अनलाइक टम सा एड़ होदा है यो यो 10 के गाणने में, लेफ वान लियो होने, जो के लिखने पार सा 50 minus 40 is equal to x, therefore x is 0, 10 आयो, हम लगके निकालनों पढ़ने, number of added labor, कथी जना add होदा करी, so हमें के लख्यों, therefore number of added labor is 10 labor, 10 जना labor add होदा करी, 10 जना labor, तो काम जोइन गर्दा करी, काम छीटो सकिन सा, कथी दिन मा सक्सा, 24 दिन मा सक्सा, hope you understand this video, if you are new on my channel, please consider subscribe, यो video रामन लाइवने, please like गर्नू होला, राफनो साथी भाहि संग अपनी, share गर्नूस, धनिवाल